Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि अभी तक आप अगर किस अपनी वीडियो में, चाहे आपका लॉन्ग का चैनल हो चाहे आपका शॉर्ट्स का चैनल हो, अगर आप अपनी वीडियो में किसी भी सॉन्ग को यूज़ करते थे, किसी भी Bollywood Songs को यूज़ करते थे या किसी भी तरीके के सॉन्ग को आप यूज़ करते थे, तो उसके ऊपर आपको कॉपीराइट क्लेम देखने को मिलता था। मतलब कॉपीराइट क्लेम आने से क्या होता है कि आपकी जितनी भी उस वीडियो से रिवेन्यू होगा, जितनी भी Earning होगी, वो सीधा सीधा उस म्यूज़िक के ओनर के पास जाएगी जिसका आप म्यूज़िक यूज़ कर रहे हैं। तो अब तक आपको वो सारी Earning आपकी ज़ीरो थी, वो सारी की सारी Earning आपकी जो आपका कॉपीराइट ओनर है जिसका म्यूज़िक आपने यूज़ किया है उसको मिलती थी। लेकिन अब यूट्यूब की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अपडेट आने वाला है, जिसके बाद आप अपने यूट्यूब वीडियो में, चाहे आप शॉर्ट्स वीडियो बनाएं चाहे आप लॉन्ग वीडियो बनाएं, उसके अंदर अगर आप किसी भी तरीके की वीडियो बनाते हैं और उसमें किसी भी तरीके का आप सॉन्ग यूज़ करते हैं, Bollywood Songs को यूज़ करते हैं, तो आपकी वीडियो के ऊपर कोई कॉपीराइट क्लेम भी नहीं आएगा और आपको उससे Earning भी होगी। लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरी अच्छी तरीके से समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पूरा इस वीडियो को ज़रूर देखें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा कि आपको उसके लिए क्या-क्या किस तरीके से सारी चीज़ें करनी हैं। तो वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और मैंने डायरेक्ट वो पेज ओपन किया हुआ है जहाँ पे ये आपके लिए बहुत बड़ी बिग अपडेट है यूट्यूब की तरफ से। अगर आप कोई भी सॉन्ग अपनी वीडियो में यूज़ करते हैं तो अब आपको कैसे करना है, क्या अपडेट है, ये सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मोनेटाइज कंटेंट विद म्यूज़िक, मतलब आप अप-, अपने कंटेंट को म्यूज़िक के साथ मोनेटाइज करवा पाएंगे। We are gradually rolling out creator music to US creators in the YouTube partner program, then plan to expand YPP creators outside the US. इन्होंने यूएस के अंदर creator music को लॉन्च करके देख लिया है, इन्होंने वहाँ पे एक्सपेरिमेंट करके देखा है और इन्हें अच्छे रिजल्ट मिले हैं यूट्यूब को। और अब ये यूट्यूब यूएस से बाहर अदर कंट्रीज़ के अंदर भी इसे जल्दी ही लाने वाला है इस अपडेट को। creator music का एक ऑप्शन जो आपको अपने वाईटी स्टूडियो के अंदर दिखाई दे जाएगा। मैं यहाँ पे आपको ये पढ़ के बता देता हूँ। Creator music is a large and growing catalogue of tracks that creators can use in their long form videos without losing out on monetization. Creator music gives creators a new option to use music and earn revenue while also giving artists and music rights holders a new way to earn on YouTube. Keep in mind that creator music is not necessary for shorts.
For shorts creators can use music और audio from the sound library and earn revenue. मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है creator music का एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा, साउंड लाइब्रेरी जो है आपकी, वहाँ पे अगर आप शॉर्ट्स वीडियो बनाते हैं तो साउंड लाइब्रेरी से आपको उसका म्यूज़िक मिल जाएगा जो creator music होगा। मतलब creator music के अंदर यूट्यूब बड़े-बड़े जो कंपनीज़ हैं जैसे टी सीरीज़ हो गई और आपकी जो जी म्यूज़िक हो गई, मतलब जो जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं म्यूज़िक की उनके साथ ही कोलोबरेट कर लेगा, जिससे आप उसके सॉन्ग को यूज़ कर पाएंगे। और वो सॉन्ग किस तरीके से यूज़ करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। देखो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है use tracks from creator music. यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि किस तरीके से आप अपने सॉन्ग्स को यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है इसमें get a licence, pay an upfront fee और no fee for some tracks to use music in your monetizing videos. मतलब ये कह रहा है कुछ ट्रैक्स के लिए, कुछ सॉन्ग्स के लिए आपको फ़ीस देनी पड़ सकती है। मतलब कुछ सॉन्ग्स आपके पेड हैं और कुछ जो हैं वो फ्री भी हैं जो creator music के अंदर होंगे, वो डिपेंड करेगा उस म्यूज़िक पे। और कुछ ऐसे भी होंगे जो पेड होंगे, किसी का प्राइस ज़्यादा होगा किसी का कम होगा, वो सॉन्ग पे डिपेंड करेगा किस तरीके का सॉन्ग है, कितनी उसकी डिमांड है, उस हिसाब से उसकी प्राइसिंग होगी। और यहाँ पे जो अगर आप लाइसेंस परचेज़ कर लेंगे किसी भी म्यूज़िक का तो आप उसे फ्रीली यूज़ कर सकते हैं उसके बाद, क्योंकि एक बार आप पेड पे कर देंगे उसके बाद आप उसे किसी भी वीडियो में अपनी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है शेयर रिवेन्यू। इसमें लिखा है pay no upfront fee and split video revenue with the tracks rights holder. मतलब आपको शेयर रिवेन्यू का मतलब है अगर आप कोई भी उसमें पैसे नहीं देना चाहते, फ्री में यूज़ करना चाहते हैं creator music को, तो आप उस म्यूज़िक को फ्री में यूज़ कर सकते हैं, पर उससे जो भी आपकी Earning होगी वो आपकी आधी आधी हो जाएगी जो उस म्यूज़िक का ओनर होगा उसके साथ, ठीक है, उसके साथ रिवेन्यू शेयर हो जाएगा। तो मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप किसी भी सॉन्ग को यूज़ करना चाहते हैं जो पेड है, या तो आप उसका लाइसेंस खरीद सकते हैं, और अगर आप पैसे नहीं देना चाहते तो आप उसे फ्री में यूज़ करना चाहते हैं तो उसका रिवेन्यू शेयर हो जाएगा, मतलब आप इसे यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। कुछ कम पैसे मिलेंगे लेकिन पैसे ज़रूर मिलेंगे, आप इससे कमा पाएंगे। और यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे नीचे दे रखी है, uses option can differ on a track by track. और जो ये ऑप्शंस हैं आपको यूज़ करने के म्यूज़िक को कि किसको आप यूज़ कर सकते हैं किसको नहीं, ये ट्रैक बाय ट्रैक पे डिपेंड करेगा, मतलब आपके अलग-अलग सॉन्ग्स पे डिपेंड करेगा। Note that you may see some tracks that aren't available for licensing और रिवेन्यू शेयरिंग। मतलब कुछ सॉन्ग ऐसे भी हैं होंगे जिसमें आप ना तो लाइसेंस ले पाएंगे उसका, ना ही आप उसके रिवेन्यू शेयरिंग करेंगे। लेकिन अगर आप if you choose to use one of those tracks, लेकिन अगर आप उस तरह के सॉन्ग को चूज़ करेंगे तो हो सकता है आपकी वीडियो में कंटेंट आईडी क्लेम भी आ जाए और कॉपीराइट भी आ जाए। इसलिए आपको ये ध्यान से चेक करना है, जो creator music के अंदर होगा उसी म्यूज़िक को लें जिसमें लाइसेंस या रिवेन्यू शेयरिंग का ऑप्शन हो, ठीक है, उसी म्यूज़िक को आप यूज़ करना है। तो आपको ढंग से इसे यूज़ करना है, बहुत जल्द आपको अपने चैनल पे देखने को मिलेगा आने वाले दिनों में।
तो फ्रेंड्स, आपने अब ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपनी वीडियो में बॉलीवुड सॉन्ग को आने वाले कुछ टाइम में आप यूज़ कर पाएंगे और उससे आप Earning भी कर पाएंगे। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है आपके माइंड में, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.